नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम streetvendors के लिए शुरू की गई pmsvanidhi scheme को कवर करेंगे। इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, इसके फीचर्स क्या हैं और कैसे इसको लागू किया जाएगा, किसके द्वारा इसको लागू किया जाएगा, streetvendors को इसके माध्यम से क्या-क्या फ़ायदे पहुंचेंगे, सारी चीज़ों को विस्तार से कवर करने वाले हैं। वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment, ecology के तमाम वीडियोज़ के लिए एक बार हमारी Playlists को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, pmsvanidhi ये एक सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है जिसको ministry of housing and urban affairs पूरी तरीके से फंड करेगा। तो सबसे पहले तो यही सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट बन जाता है कि pmsvanidhi जो है उसको कौन सी मिनिस्ट्री फंड करेगी। Housing and urban affair ministry, ये ध्यान रखिएगा, ये सीधा सवाल पूछा जा सकता है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव है कि जो कैपिटल लोन की वर्किंग है उसको फैसिलिटेट करना। अगर मान लो किसी स्ट्रीट वेंडर को कैपिटल लोन चाहिए तो उसको ईजिली मिल जाए, उसे फैसिलिटेट करना। दूसरा आता है रेगुलर रीपेमेंट को इंसेंटिवाइज करना। अब जब किसी ने लोन लिया है तो अल्टीमेटली आपको ये लोन तो पे करना ही पड़ेगा। तो अगर कोई street vendor timely loan pay कर देता है तो उसको कुछ इंसेंटिव्स दिए जाएंगे, ये भी इसका ऑब्जेक्टिव है। तीसरा है डिजिटल ट्रांजैक्शन जो है उसके लिए रिवॉर्ड करना। तो अगर कोई स्ट्रीट वेंडर है और वो अपने यहाँ पे डिजिटल ट्रांजैक्शंस को अलो करता है, जैसा कि आपने देखा ही होगा काफ़ी streetvendors के पास आप गए होंगे, उनके पास ऑनलाइन पेमेंट का ऑप्शन भी होता है। तो जो streetvendors हैं उनको उसके रिवॉर्ड्स भी मिलते हैं, कैसे वो हम आगे देखेंगे। तो ये हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स। अब लेंडिंग एजेंसीज कौन है? हमने बात करी कि जी लोन लिया जाएगा तो ये लोन कौन कौन देगा। तो देखिए, माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस हैं, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी और जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं उन सारों को अलो किया गया है कि वो लेंडिंग कर सकते हैं, यानी वो लोन जो है वो दे सकते हैं किसी भी स्ट्रीट वेंडर को। अब इन सबको क्यों अलो किया गया? क्योंकि इनकी प्रेजेंस काफ़ी ज़्यादा है ग्राउंड लेवल पे और प्रॉक्सिमिटी है अर्बन पुअर। प्रॉक्सिमिटी मतलब कि ये नज़दीक हैं, तो जो पुअर है स्ट्रीट वेंडर है उसके ये नज़दीक हैं, तो वो वहाँ से काफ़ी ईजीली लोन ले सकता है और ग्राउंड लेवल पे इनकी काफ़ी प्रेजेंस है। इसलिए micro finance institutions, non banking financial company, self help groups, इन सारों को अलो किया गया है कि वो लेंडिंग दे सकते हैं। अगर हम बात करें एलिजिबिलिटी की तो देखिए हमारे यहाँ पर एक एक्ट है, street vendors protection of livelihood and regulation of street vending act 2014। अब देखो, जिस भी स्टेट और यूनियन टेरिटरी ने इस एक्ट के तहत रूल्स को, स्कीम्स को नोटिफाई किया है पूरे भारत में, उन्हीं स्टेट्स और यूटीज़ के जो streetvendors हैं वो यहाँ पे एलिजिबल हैं। तो अगर मान लो कोई ऐसी स्टेट या ऐसी यूनियन टेरिटरी है जिसने इन रूल्स को नोटिफाई नहीं किया है तो वहाँ के जो streetvendors होंगे उनको इसका फ़ायदा नहीं मिलने वाला है। अगर किसी स्टेट और यूटी ने इन रूल्स को, स्कीम को, जो कि street vendors protection of livelihood and regulation of street vending act 2014।
14 के अंडर आते हैं उन्हें नोटिफाई किया है, तो उन स्टेट्स और यूटीज़ के जितने भी streetvendors हैं वो एलिजिबल हैं। लेकिन यहाँ पर एक स्टेट आती है, मैप को ध्यान से देखिए, यहाँ पर आपको एक स्टेट देखने को मिलेगी मेघालय। मेघालय में उनका अपना खुद का स्टेट streetvendors act है, तो इसलिए यहाँ पर जो streetvendors हैं वो इस एक्ट के तहत भी इस स्कीम का फ़ायदा ले सकते हैं। मेघालय के जो streetvendors हैं due to state street vendors act वो उसके बेनिफिशियरी बन जाते हैं। अब ये स्कीम जितने भी streetvendors हैं अर्बन एरियाज़ में उन सारों के लिए अवेलेबल है। पहले ऐसा नहीं था। पहले जो ऑन और बिफोर मार्च चौबीस दो हज़ार बीस, चौबीस मार्च 2020 को अगर कोई स्ट्रीट वेंडर बनता है या उसके बाद जो वेंडर बनता है उसी को इस स्कीम के लिए एलिजिबल माना गया था। लेकिन बाद में जितने भी streetvendors हैं अर्बन एरियाज़ में उन सारों को इसमें कवर किया गया। तो अभी ये जो स्कीम है ये सारों के लिए अवेलेबल है। अब यहाँ पे अगर मान लो किसी स्ट्रीट वेंडर ने लोन लिया और समय रहते वो उस लोन को जो भी बैंक है या जो भी इंस्टीट्यूशन है जिससे उसने लोन लिया है, समय रहते वो लोन उसको चुका देता है, तो उसके ऊपर जो इंटरेस्ट है, अब लोन के ऊपर इंटरेस्ट तो पड़ेगा, उस इंटरेस्ट के ऊपर सेवन परसेंट पर एनम साल की सात प्रतिशत का जो इंटरेस्ट सब्सिडी है वो उसे मिलेगी, सिर्फ इसलिए कि उसने टाइमली जो लोन है उसको पे कर दिया, उसकी रीपेमेंट जो है वो कर दी है। या तो टाइमली मतलब जो समय है उस समय के रहते या फिर उससे पहले अगर वो उस लोन के जितना भी पैसा है उसको रीपे कर देता है तो उसको पर एनम सेवन परसेंट की जो सब्सिडी है वो मिलेगी। इसके साथ साथ यहाँ पे जो क्रेडिट लिमिट है वो भी इंक्रीज होगी। तो जैसे मान लो किसी व्यक्ति ने एक एक्स अमाउंट पहली बार लिया है, अब उसने टाइमली उस पैसे को रीपे कर दिया, उस लोन को रीपे कर दिया, तो सेवन परसेंट उसके इंटरेस्ट पे सब्सिडी तो मिलेगी। उसके साथ साथ अगर ये स्ट्रीट वेंडर अगली बार कोई और लोन लेना चाहता है किसी भी चीज़ के लिए तो उसकी जो लिमिट है वो भी बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि इसने टाइमली उस लोन को रीपे किया है, तो बेसिकली उसकी जो क्रेडिट लिमिट है वो भी इंक्रीज़ हो जाएगी। इसके साथ साथ यहाँ पे अगर कोई डिजिटल ट्रांजैक्शंस करता है, जैसे मैंने पहले भी कहा कि कई streetvendors हैं जहाँ पे उन्होंने ये सुविधा अपने कंज्यूमर, अपने जो कस्टमर हैं उनको प्रोवाइड करी है कि वो क्या कर सकते हैं, डिजिटल पेमेंट कर सकते हैं, ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। तो जितने भी इस प्रकार के streetvendors हैं जिन्होंने डिजिटल ट्रांजैक्शंस जो है उसको अलो किया है, उन सारों को इंसेंटिव्स मिलेंगे, उनको मंथली कैशबैक मिलेगा, जस्ट because कि वो अलो कर रहे हैं, वो प्लेटफॉर्म दे रहे हैं अपने कंज्यूमर्स को कि वो ऑनलाइन पे कर सकते हैं। इसकी वजह से वो जो स्ट्रीट वेंडर है उनको कैशबैक भी मिलेगा इंसेंटिव के तौर पे। ये भी स्कीम में कवर किया जाता है। अब देखो यहाँ पे ये पूरी की पूरी स्कीम में ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करने के लिए यहाँ पे वेब पोर्टल और मोबाइल ऐप भी बनाई है, ताकि ये जो स्कीम है इसको एंड टू एंड सॉल्यूशन तक एडमिनिस्टर अच्छे से किया जाए और इसमें पूरी की पूरी ट्रांसपेरेंसी जो है वो मेंटेन की जाए। इसलिए यहाँ पर आपको वेब पोर्टल और मोबाइल ऐप भी देखने को मिलेगी। अब देखिए ये जो वेब पोर्टल और मोबाइल ऐप है, इस प्लेटफॉर्म में इसको इंटीग्रेट किया है, जोड़ा गया है सिडबी के उद्यमी मित्र पोर्टल के साथ। क्यों? ताकि क्रेडिट मैनेजमेंट की जा सके। और दूसरा है M O H U A, जिसकी full form ministry of housing and urban affairs है, हमने पहले भी देखी। इसका जो पैसा पोर्टल है उसके साथ भी इसको इंटीग्रेट किया गया है। क्यों? ताकि जो इंटरेस्ट के ऊपर सब्सिडी दी जा रही है उसको ऑटोमेटिकली एडमिनिस्टर किया जाए। तो यहाँ पे ये जो वेब पोर्टल और मोबाइल ऐप है, इस प्लेटफॉर्म को इंटीग्रेट किया गया है सिडबी के उद्यमी पोर्टल के साथ और ministry of housing and urban affairs के पैसा पोर्टल के साथ, ताकि जो इंटरेस्ट सब्सिडी है उसको ऑटोमेटिकली एडमिनिस्टर किया जा सके। अब ये मदद करेगा जो हमारे streetvendors हैं उन्हें फॉर्मल फाइनेंशियल सिस्टम के साथ जोड़ने का। ये जो स्कीम है इसका एक ये भी एम या ऑब्जेक्टिव है कि जो हमारे streetvendors हैं उनको फॉर्मली फाइनेंशियल सिस्टम के साथ इंटीग्रेट किया जाए, फॉर्मली फाइनेंशियल सिस्टम के साथ जोड़ा जाए। अब क्योंकि हम streetvendors की बात कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि हमारे भारत में 49.48 लाख streetvendors जो हैं उन्हें अभी तक आइडेंटिफाई किया जा चुका है। सारी स्टेट्स की अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा streetvendors हैं 8.49 लाख। उसके बाद आता है मध्य प्रदेश जहाँ पे इनका नंबर 7.04 लाख है। दिल्ली की बात करें तो वहाँ पे मात्र बहत्तर हज़ार चार सौ सत्तावन streetvendors हैं। और हमारे यहाँ पर एक ऐसी स्टेट भी है जहाँ पे कोई स्ट्रीट वेंडर है ही नहीं, और वो है सिक्किम। तो no street vendors has been identified in Sikkim. Sikkim में अभी तक कोई भी स्ट्रीट वेंडर आइडेंटिफाई नहीं हुआ है। ये था इस लेक्चर का एनालिसिस। यहाँ पे हमने देखा pmsvanidhi है क्या, कैसे काम करेगी, किसको ये फ़ायदा पहुँचाएगी और कौन-कौन से पोर्टल्स के साथ इसको इंटीग्रेट किया गया है। इसकी ट्रांसपेरेंसी के लिए यहाँ पे वेब पोर्टल और मोबाइल ऐप बनाई गई है। और फिर हमने streetvendors के नंबर्स देखे, आंकड़े देखे। जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे उन सारों को मैंने इस वीडियो में कवर किया है। अगर इस स्कीम से रिलेटेड कोई आपके एग्जामिनेशन में सवाल आएगा तो इन्हीं फैक्ट से रिलेटेड आएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। पॉलिटिक्स, economy, GK teacher office science, environment and ecology की तमाम वीडियोस के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। जीके currentaffairs और GK Tricks के ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।